हेलो गाईज वेलकम बेक टो माई यूटूब चैनल लेकर आज को हम फिर सेक और धमाकेदार वीडियो आज का वाला वीडियो बहुती कमाल का वेंट टेस्टिंग होना वाला है क्योंकि गाईज आज किस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा PUBG Mobile Global Version में या PUBG Mobile KR में हम अपने लेविल को Fast कैसे कर सकते हैं यानि कि जो हमारा लेविल होता है उसे हम बहुती तेजी के साथ Increase कैसे कर सकते हैं आप देख सकते हैं मेरा 68 लेविल है और हमारे साथ के जो बंदे आते हैं TDM जैसे पिले करते हैं तो गाइस हमारा जो लेविल होता है जादा जरा हमारे लेविल पर ही धियान जाता है तो हम इसा Fast Up कैसे कर सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको 2-3 टिप्स बताने वाला हूँ और बहुती आसानी से अपने लेविल को बढ़ा सकते हो तो वीडियो को complete देखना और वीडियो सुरू करने से पहला आपसे एक छोटा सा request अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को like और चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया तो चैनल को subscribe और साथ more notification को भी दबा दें ताकि इसी तरीके की आना वाली वीडियो हमारी सबसे पहला आपको देखने के लिए मिल सके तो बिना time best आज की इस वीडियो को start करते हैं तो guys सबसे पहला हमें अपनी profile पे click करना है हम जैसी profile पे click करेंगे तो हमारी profile इस तरीके से open हो जाएगी और अगर हम site को भी slide करेंगे तो हमारी इस तरीके से profile आजाएगी और जहाँ पे हमारा photo लगा होता है वहाँ पे हमें simple तरीके से click करना है तो guys इस तरीके से हमारी detail open हो जाएगी और इसमें हमें देखने के लिए मिल जाएगा खलाशिक label भी और जो हमारा evo label होता है वो भी इसमें देखने के लिए मिल जाएगा तो classic label हमारा वोपर आ चुकआ है 68 label और गईश यहां पे आप देख सकते हैं यहांपे हमें point देखने के लिए मिल जाएंगे और यहांपे हमें ein point increase करने है और increase करेंगे तो हमारा label जो है वो fast up बढ़ेगा तो guys यह point जो collect करने हैं हमें कहां से करने हैं तो मैं आपको tips number 1 बदाता हूँ तो guys सबसे पहला हमें बाहर आजाना है हम बाहर आएंगे तो यहाँ पर हमें mission देखने के लिए मिल जाएगा mission पर click करना है और guys आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारे जो mission है daily mission मिलते हैं और इसमें हमें जो point चाहिए हमें experience point तो अगर हमारे mission जो complete होंगे तो guys यहाँ से हमें experience point मिल जाते हैं तो आप देख सकते हैं पहले बाले में हमें 50 point मिल जाते हैं और दूसरे बारले में जो मिलते हैं हमें 200 points और तीसरे में भी 200 points और चोथे में भी 200 points देखने के लिए मिल जाते हैं हम जैसे इने complete करते हैं तो यहां से भी हमारा label up होता है और दूसरा जो हमारा process आजाता है हमें simply तरीके से inventory में जाना है inventory में हम जाएंगे तो guys इस तरीके सा हमारी inventory open हो जाएगी और guys आप देख सकते हैं हम इन चीजों का बिल्कुल भी धियान नहीं देते जैसे मेरे पास experience card पड़े हैं और guys X2 के पड़े हैं तो मेरे पास पड़े हैं guys 23 और मैंने बहुत सारे use भी कर लिये हैं हम अगर हमें इनको यूज करते हैं तो guys हमारा experience points वह बहुत इस तजी के साथ बढ़ेंगे यांसे भी हम इने उज करके और अपने experience points बढ़ा सकते हैं और गाइस तीसरा जो इस्टेप आता है वो आ जाता है हमारा मेच खेलने के बाद तो मेच खेलने के बाद मैं आपको कुछ स्क्रीन सोट दिखा देता हूं तो गाइस आप देख सकते हैं यहां से हमें experience point देखने के लिए मिल जाएंगे और यहां हमें तेजी से बढ़ाने केसे हैं मेच खेलने के बाद और गाइस हम जाता से जाता है अगर हम आर्केट मोड खेलते हैं तो उसमें हमारे बहुती कम मिनट में हमारा मेच कम्पलीट हो जाता है और experience point जो हमें काफी सारे मिल जाते है क्योंकि अगर हम classic खेलते हैं तो guys आदे गंटे का होता है वो last में जो हमें experience point होते हैं वो classic mode में बहुत ही कम देखने के लिए मिलते हैं तो guys हम आदे गंटे में 2 या 3 arcade mode complete कर सकते हैं और वहाँ से हमारे experience point बढ़ेंगे और बढ़ेंगे तो guys हमारा level जो है वो बहुत ही fast अप बढ़ेगा तो guys मैंने आपको 2-3 tips बताई है experience point बढ़ाने की तो guys इसी तरीके से आप भी बढ़ा सकते हैं और बहुत ही तेजी के साथ अपना level जो है वो fast अप बढ़ा सकते हैं तो guys आज की video में बस इतना ही video को like channel को subscribe नहीं किया है तो channel को subscribe और साथ more notification को भी दबा दे ताकि इसी तरीके के आने वाली video हमारी सबसे पहला आपको देखने के लिए मिल सके तो चलता हूँ friend मिलता हूँ अगली video में तब सक के लिए take care bye bye